So hey what's up guys, welcome back to the another video. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं सीक्रेट कोड वाले piggy bank का कंप्लीटली अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू जो मैंने लिया है इनके लिए। सो, इस वीडियो में कंप्लीटली अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे। सो वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि इसमें दो से तीन फीचर्स ऐसे हैं जो I hope कि आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। इसका कंप्लीटली अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू के लिए प्लीज वीडियो को So without wasting any more time जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि क्या है इस बॉक्स में और किस तरह का ये हमें देखने को मिलता है।
एंड तक ज़रूर देखना।
सो, सो अनबॉक्सिंग करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके बॉक्स पैकेजिंग की। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ में प्रोडक्ट आता है। अब इसको मैंने कहां से लिया है, किस प्राइस में लिया है, उसके बारे में तो आगे बात करेंगे। उससे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पर बॉक्स में क्या क्या मेंशन है। तो सबसे पहले यहाँ पर मेंशन है सीक्रेट कोड लॉक। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर से ये कंप्लीट यहाँ से दिख रहा है। यहाँ पर है ये Minions वाला वर्जन, लेकिन इसमें आपको मार्केट में अलग अलग doraemon वाला और अलग अलग आपको जो वर्जन है वो देखने को मिल जाते हैं, लेकिन फिलहाल हमारे पास जो अवेलेबल है वो Minions वाला है। तो चलिए जल्दी से इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन एक्चुअली हमने पहले से किया हुआ था, लेकिन इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस के लिए हमने इसे फिर से बॉक्स में पैक कर दिया है। तो जल्दी से यहाँ पर इसको निकाल लेते हैं बाहर। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ में आता है, जिसमें यहाँ पर हम इसको बाहर निकालने वाले हैं और कुछ इस तरह का ये दिखता है secret code piggy bank जो आता है सीक्रेट कोड के साथ में, और क्या क्या फीचर्स है सभी कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसको रख देते हैं यहाँ पर। सबसे पहले बॉक्स को हटा देते हैं बॉक्स में, क्योंकि और कुछ भी नहीं है, बिल्कुल खाली है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बिल्ट एंड डिजाइन की बात करें तो कुछ इस तरह की प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आता है जो बहुत हैवी है, हाथ में उठाने से आपको लगेगा कि काफी हैवी है। उसके अलावा अगर बात करते हैं चारों तरफ की तो थ्री साइड से वो बिल्कुल प्लेन है। उसके अलावा जो फ्रंट है वहां पर हमें मिलता है ये व्हील जिसको घुमाकर हम इसे ओपन करेंगे। यहां पर मिलते हैं हमें बटन्स और यहां से हम नोट को अंदर डाल सकते हैं और यहां से हम कॉइन्स को अंदर डाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसका सीक्रेट कोड वाला हम यहां पर आपको जो प्रोसेस है वो दिखा देते हैं। सबसे पहले हमने जो पासवर्ड सेट किया हुआ है इसको ओपन, अभी ये लॉक है, अगर हम गलत नंबर डालेंगे तो ये ओपन नहीं होगा, देख सकते हैं। अब इसका जो पासवर्ड है वो हम डालेंगे, ये हो चुका है ओपन। अब इसको हमें एक बार ऐसे घुमाना है और इसको ओपन कर लेना है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्पेस मिलता है इसके अंदर। अब जल्दी से इसको वापस से बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद में फिर से इसको खोलते हैं, ये ओपन हो चुका है। यहाँ से इसको घुमाना है और ये ओपन हो चुका है। उसके अलावा यहाँ पर जो अगला इसका जो मेन फीचर है वो यहाँ पर है नोट अंदर डालने वाला है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर कॉइन्स डालने हैं तो कॉइन्स तो इजीली आप यहाँ से डाल सकते हैं, कॉइन्स में कुछ भी नहीं है। लेकिन नोट में यहाँ पर एक मैकेनिज्म है जिसमें कि अगर आप नोट यहाँ से डालते हैं तो देख सकते हैं नोट को ये अंदर खींच लेता है। ये नोट को अगर आप डालते हैं तो नोट देख सकते हैं ये अंदर खींच लेता है। तो कुछ इस तरह से आपको नोट को यहाँ पे रखना है और ये अंदर खींच लेता है। यहाँ पर अंदर एक मोटर लगी हुई है, प्लस यहाँ पर एक सेंसर है, देख सकते हैं सेंसर लगा हुआ है जिससे कि ये नोट को डिटेक्ट करता है और अंदर खींच लेता है। सो हमारे पास बचा है ये लास्ट नोट, इसको भी अंदर डाल देते हैं। तो देख सकते हैं नोट सारे अंदर जा चुके हैं। ये कॉइन्स है, कॉइन्स आप यहाँ से इजीली अंदर डाल सकते हैं। अब इसको ओपन करते हैं, देख सकते हैं यहाँ से इसको ओपन करेंगे, ये ओपन हो चुका है और सारे नोट हमारे यहाँ पर देख सकते हैं अंदर आ चुके हैं। इसको फिर से बंद कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसका पासवर्ड अगर आपको चेंज करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चार बार आपका जो पासवर्ड है उसको प्रेस करना है, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में इसको आपको ओपन ही रखना है और यहाँ से आपको स्टार को होल्ड करके रखना है और आप जैसे one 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 password रखना चाहते हैं उसके बाद में आपको हैश दबा देना है। मतलब आपको स्टार को होल्ड करके रखना है, प्रेस करके होल्ड करके रखना है, नया पासवर्ड दबाना है, उसके बाद में हैश दबा देना है जिससे कि आपका पासवर्ड जो है वो सेट हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं फोर टाइम जीरो दबाएंगे तो ये ओपन नहीं होगा। देख सकते हैं one two three four, four times हमने जीरो प्रेस किया तो ये ओपन नहीं हुआ, लेकिन जब फोर टाइम्स हम वन टू थ्री फोर नया वाला पासवर्ड लगाएंगे तो ये ओपन हो चुका है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप इसे यूटिलाइज कर सकते हैं, जो काफ़ी यूजफुल और देखने में भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। अगर बाई चांस आप इसका जो सीक्रेट कोड है, जो इसका पासवर्ड है वो अगर भूल जाते हैं तो आप इसके पासवर्ड को रीसेट कैसे करेंगे। मतलब जो बाय डिफॉल्ट जो पासवर्ड आता है इसमें जीरो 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 आता है, मतलब फोर टाइम जीरो आता है, तो उसमें आप कैसे रीसेट करेंगे उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली इसके स्क्रू को यहाँ से खोलकर इसकी बैटरी को रिमूव कर देनी है। बैटरी रिमूव करने के बाद में आपको पाँच से दस मिनट के बाद में इसकी बैटरी इसको लगानी है। उसके बाद में इसका जो सीक्रेट कोड है वो ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा, जो फिर से आ जाएगा फोर टाइम जीरो पर। सो इस तरह से आप इसके पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं अगर आप इसके पासवर्ड को भूल जाते हैं तो। तो ये है सीक्रेट कोड वाला piggy bank जिसे आप भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसको हमने कहाँ से लिया है, किस प्राइस में लिया है। सो अगर आप इसे ऑफलाइन मार्केट से खरीदेंगे तो हो सकता है आपको ये कम प्राइस में मिल जाए। फिलहाल मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से खरीदा है, ऑनलाइन नहीं लिया है। ऑनलाइन के लिंक मैं आपको कुछ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन इसकी जो प्राइस है वो ट्रिपल नाइन रुपीज़ के आसपास, मतलब वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होती है। लेकिन मैंने इसको लोकल मार्केट से ओनली सेवन हंड्रेड रुपीज़ में बाय किया है। सो, अगर आप भी लेना चाहते हैं तो एक बार से मैं डिस्क्रिप्शन में ट्राई करूंगा इस तरह के पिगी बैंक्स के लिंक देने के, जो बेस्ट आपके लिए डील होगी। सो, एक बार से जरूर से चेकआउट करना। सो गाइस ये थी इस piggy bank की completely unboxing and review video.
कैसे लगा आपको प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।